हां तो मेरे देश के नौज़ों वालों मेरा नाम है दीपक गोईल और आज मैं हूँ पहलवान लस्टी 12 नसी में यह लस्टी की बहुती प्रसिद्ध और बहुती पुरानी दुकान है यहां पर लस्टी के साथ-साथ मलईयो नाम की भी चीज़ बलती है जो की एक मखन है बहुत हलका सा बहुत लाइट वेट मखन और उसमें केसर राइची का फ्लेवर और चीनी डालते हैं यह दुकान जैसा की आप देख रहे हैं काफी प्रचलित काफी कस्टमर्स और यहां पर लस्टी के साथ-साथ आपको कचोड़ी और जलेबी का भी लुथ मिलता है यह मलईयो जो है यह है पचास रुपए का बड़ा कुलड और छोटे वाले कुलड़ा पले सकते हैं 30 इसको ट्राइ करते हैं जब इसको मैंने ओर्डर किया तो यह दुकान वाले भाईया ने इसमें स्पेशल मलाई इंसनर डाली है और यह दो आप्षिन दो काटोरे की साइज में आता है चोटा और बड़ा यह चोटा है 30 रुपए का बहुत ही हलका जैसे ही मुँ में आता है भूल जाता है पूरे को भी आपने लिए तो शायद आपका जरास भी पेट नहीं बढ़ेगा क्योंकि इक्तम हलका है लाइट वेट है अगर मलाईयो बनाना एक कला है तो उस कला के फनकार है यहां के दुकानदार कहते हैं मलाईयो नाम का जो सुट डिश है उसकी शुड़ात वारा नसी में ही हुई और फिर उसके बाद पूरे भारत में यह फैल गया है लंका नाम की लुकालिटी है वारा नसी में, वहां है ये शॉप, बनारस हिंदू यूनिवरस्टी के बहुत पास और कहते हैं बी एच यू लंका वालों की तो सुभाही नहीं होती जब तक यहां की लसी नहीं पी या मलईयों नहीं खाया बड़ी नजाकत से यह मलईयों को भरते हैं को लड़में और इसके उपर पिस्टे से सजाते हैं और नाम हो पहलवा लसी और मैं लसी का जिकर ना करूं यह तो नानसाथी होगी फ्रेश लसी कस्ट्मेर के सामने ही त्यार कियाती है बड़ी नजाकत से शुगर फ्री लसी, चॉप्रेट लसी, फ्रूट लसी ये कुछ आप्शिंस हैं यहाँ पे ये मलाई डाली उपर से स्पेशल कुलहड में और उसके उपर रबड़ी डाली तो आप जब लसी ओर्डर करते हैं तो आपको मलाई और अबड़ी दोनों उपर से डाली आती है, उपर से ये पिस्ता डाला जारा है और शहित के लसी और नंकी लसी, ये दो आप्सिंस भी हैं यहाँ पे और ये मैं लसी ट्राय करने वाला हूँ ये लसी में रबड़ी और मलाई भड़ी हुई है और रही बिलकुल फ्रेश है ये सब से प्रसेद दुपान handlerशी की हाँ प है और रबड़ी से भड़ी हुई है चीनी बिलकुल ठीक है मीठा बिलकुल ठीक है प्रश्मेन कम ज्यादा यह जोटी लश्मेन आपके पैसे वसूल हो रहे हैं